हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल अपडेट वन पर फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे अमेजिंग डिप्रेंट कॉंसेप्ट वाले मूवीज के बारे में जिनकी स्टोरी लाइन और कॉंसेप्ट अप स्टोरी एक दम ही डिफरेंट है तो चलिए जानते हैं कि आज के हमारी इस टॉप 10 काउंड़ाउन में कौन-कौन सी ऐसी इंट्रेस्टिंग मूवीज है चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा ये टॉप 10 काउंड़ाउन लेकिन बाद में उन्हें अचानक से पता चलता है कि वहाँ पे जितने भी पेड़ पौधे हैं सभी के सभी मैन इटर हैं मूवी में क्या लास्ट तक वो सभी दोस्त वहाँ से सर्वाइब करके निकल पाते हैं या फिर नहीं निकल पाते हैं इसी को पर बेस करके ये कंप्लेट मूवी बनी है मूवी को IMDV रेटिंग देती है 10 में 5.8 नमबर 9, Face Off मूवी को रिलिस की थे 1997 में और मूवी बेस्ट है थ्रिलर और अक्शन अक्टिविटी के ऊपर मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक FBI एजेंट से जिन्हें बंदी बना लिया जाता है और उनके फेस को एक क्रिमिनल यूस करता है या फिर कह सकते हैं कि वो फेस की अदला बदली करता है मूवी में क्या लास्ट तक FBI एजेंट अपने वजूद को खोच के निकाल पाते हैं या फिर उस क्रिमिनल को पकड़ पाते हैं या फिर नहीं पकड़ पाते हैं इसी को बेस करके ये कंप्लीट मूवी बनी है इसी बीच उन्हें कुछ FBI के लोग अपने mission में सामिल करना चाते हैं लेकिन वो उस mission में सामिल नहीं होना चाते हैं मूवी में कैलास्ट तक निकॉलिस केज उनका साथ निवाते हैं या फिर नहीं निवाते हैं इसी गवर बेस करके ये कंप्लीट मूवी बनी है मुवी एक्षन और थ्रिलर अक्टिविटी से भरी पड़ी है और इस मुवी को IMDb रेटिंग देती है 10 में 6.2 नमबर 7 Cellular मुवी को रिलीज की गए थी 2004 में और मुवी बेस्ट है Crime and Thriller अक्टिविटी के अपर मुवी की स्टोरी शुरू होती है रैन नाम के लड़की से जो की एक अनजानी कॉल कोरीसिप करता है और उस कॉल में उसे एक मैसेज मिलता है कि उसकी कोई मदद करें मुवी में क्या रैन उस लड़की की मदद करता है या फिर नहीं करता है इसलिक और बेस्ट करके ये Complete movie बनी है मुवी को IMDb rating देती है 10 में 6.5 और इसकी thriller और action activity भी आपको बहुत ज़्यादा interesting लगेगी Number 6, Repo Man मुवी को release की गए थी 2010 में और मुवी based है crime and science fiction activity के ओपर मुवी की story शुरू होती है दो दोस्तों से जो की human artificial organ को चोरी करते हैं और इसी बीच एक दोस्तों को एक artificial organ की ज़रूरत पढ़ जाती है और उस organ को जब उसके अंदर plant कर दिया जाता है उसके बाद से उसमें बहुत सारे बदलाव आना शुरू हो जाते हैं मुवी action और thriller activity से भरी पड़ी है और इस मुवी को IMDb rating देती है 10 में 6.3 नमबर 5 The Core मुवी को release की गए थे 2003 में और मुवी बेस्ट है drama and science fiction activity के ओपर मुवी की story शुरू होती है अचानक से अर्थ के core में कुछ हलचल से नजर आती है और उस हलचल को ठीक करने के लिए मुवी को IMDb rating देती है 10 में 5.5 नमबर 4 Final Destination मुवी की first part release की गए थी 2000 में और मुवी best slasher and thriller activity के ओपर मुवी की story actually आपको ले जाती है कुछ supernatural activity की और और इस मुवी में आप देख पाएंगे कि एक लड़का जो की मौथ से पहले हर एक visions को देख लेता है और उस मौथ को वो किस तरह रोकनी की कोशिस करता है मुवी में बड़ी अच्छी तरह से दिखाई गई है मुवी actually आपको horror से भी जादा डरावनी लगे गी और इस मुवी को IMDb rating देती है 10 में 6.7 मुवी को रिलिस की थी 2006 में और मुवी बेस्टर ड्रामा एंड थ्रिलर एक्टिविटी के ओपर मुवी की स्टोरी के अगर हम बात करें तो इस स्टोरी आपको ले जाती है ट्रावल्स के दुनिया में जहां पे अंद्रिस्वास फैली हुई है और एक दूसरे को मारने पर लोग उतालू है या फिर कह सकते हैं कि एक कभीले के लोग दूसरे कभीले के लोगों को मारने के लिए उतावले होते हैं इसी बीच जैगवार बाव अपने फैमिली को और अपने आपको किस तरह सर्वाइब करता है दूसरे कबीलों से इसी को बेस करके यह complete movie बनी है movie को IMDb rating देती है 10 में 7.8 इस movie को आप जरूर देखें नमबर 2, Mad Max movie को रिलीज की गया थी 2015 में और movie best of fantasy science fiction and action activity के ओपर movie की story शुरू होती है Westland से जहां पर Max को बंदी बना कर रख दिया जाता है लेकिन इसी बीच Max उन लोगों से survive करने की कुशिस करता है movie में क्या last तक Max उन Westland के warriors से अपने आपको survive करवा पाता है या फिर नहीं करवा पाता है इसी करपर बेस करके यह complete movie बनी है movie action और thriller activity से भरी परी है प्लस इसकी concept of story एक दम ही different है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 8.1 और last और number 1 पर हम बात करेंगे Avatar movie को release की गे थी 2009 में और movie based है fantasy and mystery activity के ओपर movie की story के अगर हम बात करें तो story के बारे में आपको ज़्यादा introduction देने की जरूत नहीं है क्योंकि Avatar movie world की सबसे ज़्यादा hit movie रही है movie की story आपको ले जाती है एक ऐसे planet में जहाँ पे कुछ अलग तरह की ही civilization रहती है और वो civilization वहाँ पे किस तरह survive करती है या फिर वो अपने planet को बचाने के लिए किस हद तक जाती है इसी के उपर base करके ये complete movie बनी है movie fantasy और action activity से भरी पड़ी है और इस movie को IMDb rating देती है 10 में 7.8 तो friends उमीद करता हूँ कि आपको आज का countdown पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो please मेरे चैनल को subscribe करें like का बड़ें जरू दबाए और comment हम जरू शेयर करें तो फिर मिलते हैं ने वीडियो के साथ ने countdown के साथ खुश रही है healthy रही है गुट बाए